सभी साथियों का आपसे प्यारे से परिवार में स्वागत करता हूं। मैं आज आपके सामने लेकर के आया हूं UP DELED 2023 के बारे में एक इन्फॉर्मेशन देने के लिए, जिसमें मैं आज बात करूंगा कि प्रथम चरण की MERIT LIST कब तक आएगी, प्रथम चरण कब से चालू होगा, डॉक्यूमेंट क्या होता है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, ऐसा काम करेंगे कि 100% सरकारी कॉलेज हमको मिलेगा। इन सभी चीज़ों पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को प्रारंभ करने से पहले मैं आपको बता दूं, जितने भी लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। आइए हम बात कर लेते हैं इस पे कि डीएलएड हेतु MERIT LIST क्या होगी, फर्स्ट राउंड कब चालू होगा, सेकंड राउंड कब चालू होगा और थर्ड राउंड कब चालू होगा। आगे डीएलएड होता क्या है एक्चुअल में, इन भी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। डीएलएड में एडमिशन किस प्रकार लिया जाएगा, इस चीज़ पर भी चर्चा किया जाएगा। मेरिट को कैसे पता करें कि हमारी मेरिट कितनी है, ये भी चीज़ चर्चा करेंगे। कितनी मेरिट होगी जिससे सरकारी कॉलेज हमको मिलेगा, कितनी मेरिट, कैसे मेरिट बनती है, इस भी चीज़ पर चर्चा करेंगे। पिछले दो वर्षों में क्या मेरिट रही है उस चीज़ पर भी चर्चा करेंगे और 2023 की मेरिट क्या रहेगी इस चीज़ पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो आइए देरी न करते हुए पहला अपना पॉइंट है डीएलएड क्या होता है। डीएलएड का full form diploma in elementary education होता है। द्विवर्षीय कोर्स होता है जिसके माध्यम से अपना टीचर बनने का सपना पूरा हो सकता है। आगे जब पहले लास्ट डेट 28 जून थी तब तक 60,000 अभ्यर्थियों ने फॉर्म फिल किया था, पेमेंट भी किया था। उसके बाद में डेट को बढ़ा करके 27 जुलाई कर दिया गया था और लगभग एक महीने के अंदर 40,000 फॉर्म भरने की आशंका है, यानी कुल 1 लाख ही अभ्यर्थियों ने फॉर्म फिल किया होगा पेमेंट के साथ में। आगे कितनी गवर्नमेंट सीटें, सॉरी कितनी कुल सीटें होती हैं, तो 2,33,350 सीटें होती हैं। गवर्नमेंट में कितनी होती हैं, आइए इस चीज़ की भी चर्चा कर लें। तो इसके पहले हम देख लेते हैं कितने कॉलेज होते हैं, कितने कॉलेज हैं टोटल यूपी के अंदर डीएलएड के, तो 3,419 कॉलेज हैं, उनमें सीटों की संख्या लगभग 2.5 लाख है। टोटल डाइट कितने हैं, सिक्सटी सेवन, 67 डाइट हैं। उन डाइट में कॉलेज, डाइट में सीटें कितनी हैं, 10,600 हैं। प्राइवेट कॉलेज 2,974 हैं, उनमें सीट हैं लगभग 2.5 लाख। माइनॉरिटीज़ कॉलेज एक सौ सतासी हैं और माइनॉरिटीज़ में, अ, सीटों की संख्या है 17,350। ये छोटा सा डाटा था जो कि मैंने आप सभी को बता दिया।
और एक चीज़ और बता दूं, जितने भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं अपने मोबाइल से भी आप लोग देख सकते हैं कि हमारी रैंक कितनी है। कैसे? सामने जो आपको वेबसाइट दिख रही होगी अपने मोबाइल पे डालिएगा कि W W dot U P D L Ed dot G O V dot I N. जैसे ही आप इसको डालेंगे तुरंत आपके सामने एक ऐसा फॉन्ट खुल करके आ जाएगा। आप दाहिने तरफ देख रहे हैं कि इस प्रकार का तीन लाइन खिंचा हुआ है। इन तीन लाइन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का फॉन्ट आपके सामने खुल करके आ जाएगा, UP DELED admission. आप इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके का फॉन्ट आपके सामने खुलाएगा, UP DELED exam admission, इस तरीके का फॉन्ट खुलेगा। इसको जैसे आप टच करोगे तो कुछ इस तरीके का आपके सामने फॉर्म फॉन्ट खुल करके आ जाएगा। अबाउट काउंसलिंग, काउंसलिंग के बारे में, ठीक है। इसमें क्या क्या बताया जाएगा, कैंडिडेट की सर्विसेज क्या क्या रहेंगी, रजिस्ट्रेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन आपको बता दिया जाएगा, नो योर रैंक, आपकी रैंक बता दिया जाएगा और सीट अलॉटमेंट फ़ी कितनी पड़ेगी आपको वो भी आपको जानकारी दे दिया जाएगा। तो सर आप सोच रहे होंगे कि सर यहाँ पर आपने रैंक बताया नहीं, रैंक अभी खुल ही नहीं रहा है तो हम रैंक कैसे जानेंगे। तो उसके पहले एक्सपेक्टेड कट ऑफ देख लेते हैं, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी, गवर्नमेंट में कितना, प्राइवेट में कितना, इन सभी चीज़ों पे आइए हम चर्चा कर लेते हैं। तो आपको हम ये चीज़ बता दें कि आखिर में ये जो किताब बनती है वो किस प्रकार से बनती है। तो आपके जो तीन एग्ज़ाम होते हैं, कौन से, दसवीं, बारहवीं और स्नातक में जो आप प्राप्तांक यानी आपने जो भी प्रतिशत पाया है उन सभी को जोड़ लीजिएगा, उन सभी को जोड़ लीजिएगा। उसके बाद में जो भी आपके अंक बनेंगे यानी जो भी आपका परसेंटेज बनेगा वो मेरी इस कट ऑफ लिस्ट से मैच करा लीजिएगा। अगर आपकी मैच कर रही है तो इसका मतलब क्या है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। हंड्रेड परसेंट में नाइन्टी नाइन परसेंट, वन परसेंट में तो कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। तो दसवीं फिर से समझ लीजिए, दसवीं, बारहवीं और स्नातक में जो परसेंटेज आपने पाया है उसको आप क्या करिएगा, जोड़ लीजिएगा। जोड़ने के बाद में जितना भी आपका नंबर बनता है वो मेरी कट ऑफ लिस्ट से मैच करिएगा। चलिए कट ऑफ लिस्ट देख लेते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज यानी कैटेगरी वाइज कट ऑफ को देखते हैं, ठीक है। जनरल की कट ऑफ 230 यानी 220 से 230 तक रहने वाली है। प्राइवेट कॉलेज की कट ऑफ 120 से ऊपर रहने वाली है, सॉरी सॉरी 190 से ऊपर रहने वाली है, ठीक है। ओबीसी की कट ऑफ दो सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह से 225 और प्राइवेट में 185 से ऊपर रहेगी। एस सी एस टी के लिए 205 से 215 और प्राइवेट कॉलेज के लिए 180 से ऊपर रहेगी। तो ये थी हमने कट ऑफ जो पिछले वर्षों का अध्ययन किया है। अध्ययन करने के आधार पे एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ को मैंने जारी किया है, मतलब मैंने निकाला है अपने एनालिसिस के माध्यम से, ठीक है, एक्सपीरियंस के माध्यम से। तो जितने भी स्टूडेंट के तीनों कक्षा दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन के मार्क्स जोड़ के, परसेंटेज को जोड़ करके 220 से 230 के बीच में आ रहे हैं, वो श्योर हो जाइए। श्योर होने यानी एडमिशन कराने के लिए आप एकदम से श्योर हो जाइए। अब आपके एक मन में बात उठ रही होगी कि आखिर में हमारी रैंक कब से आएगी, ठीक है, रैंक कब आएगी, कब हमको पता चलेगा कि हमारी इतनी रैंक है और उस रैंक के आधार पर हमको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। तो आइए उस चीज़ की भी चर्चा कर लेते हैं। आपके सामने एक पीडीएफ मैंने खोला है जो 2023 के लिए निकाला गया था, चयन प्रेस प्रक्रिया के लिए प्रस्तावित समय सारणी निकाली गई थी। आपको जैसे कि सामने दिख रहा है, 29 मई को प्रकाशित किया गया था कि एडमिशन होना है। 2 जून से स्टार्ट है और 27 जून तक चले हैं। लेकिन याद रखिए यहाँ पर आप डेट को बढ़ा दिया गया था, 27 जुलाई कर दिया गया था, यानी एक महीने को एक महीने बढ़ा दिया गया था। यानी अब हम जिन चीज़ों की चर्चा करेंगे उसमें एक महीने ऐड करके हम लोग काम करेंगे। ठीक है, जैसे कि अब देखिए यहाँ पर क्या है कि ऑनलाइन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि सत्ताईस जून अट्ठाईस जून है, तो एक महीने बढ़ा देंगे 28 जुलाई। ठीक है, 28 जुलाई तक आवेदन जो है फीस भरने की लास्ट डेट थी। उसके बाद में प्रिंट लेने के लिए 30 जून यानी 30 जुलाई तक एक महीना जोड़ना है हमको ना, तो 30 जुलाई तक अंतिम प्रिंट ले लेंगे हम। उसके बाद में रैंक का प्रसारण प्रकाशन 7 जुलाई यानी 7 अगस्त तक, 7 अगस्त तक रैंक का प्रकाशन किया जाएगा। सभी स्टूडेंट के रैंक एक वेबसाइट के माध्यम से दिखा दिए जाएंगे कि आपकी कितने रैंक है, आपके कितने रैंक है, आपके कितने रैंक है, टोटल रैंक को आपको वेबसाइट के माध्यम से दिखा दिया जाएगा। आगे क्या है कि अभ्यर्थियों के वर्गवार, श्रेणीवार मेरिट के क्रम में राजकीय एवं निजी संस्थानों में आवंटित सीटों के सापेक्ष चयनित अभ्यर्थियों से संस्थान का विकल्प लेने एवं अभ्यर्थियों द्वारा दिए गए विकल्पों के क्रम में एनआईसी लखनऊ द्वारा संस्थान आवंटित करने हेतु काउंसलिंग का प्रथम चरण, फर्स्ट चरण, फर्स्ट राउंड कब से चलेगा? यहाँ 10 जुलाई से 28 जुलाई तक है, तो एक महीने ऐड कर लेंगे। 10 अगस्त से 28 अगस्त तक यहाँ पर पहले राउंड की काउंसलिंग चलेगी। उसके बाद में क्या होगा, काउंसलिंग के प्रथम चरण के अंतर्गत आवंटित संस्थान में अभ्यर्थियों द्वारा अभिलेखीय जांच एवं प्रवेश की कार्रवाई करना, प्रवेशित अभ्यर्थियों की सूचना संबंधी संस्थान द्वारा वेबसाइट पर अपलोड किया जाना। इसके अंतर्गत क्या होगा, आप सभी को जो भी आपको कॉलेज मिला है आप क्या करेंगे, उन कॉलेज में जाएंगे, अपने डॉक्यूमेंट चेक कराएंगे, अपना एडमिशन लेंगे। उसके लिए आपको समय दिया जाएगा 7 अगस्त, अगस्त है तो 7 सितंबर तक आपको समय दिया जाएगा। प्रथम चरण में आपका काउंसलिंग होगा, कॉलेज मिलेगा, एडमिशन आपका 7 अगस्त तक जाएंगे, अपना फॉर्म वहाँ पर अपना सारे डॉक्यूमेंट जमा करेंगे, उन डॉक्यूमेंट की जांच किया जाएगा लगभग 7 सितंबर तक। ठीक है, 7 सितंबर तक ये प्रोग्राम चलेगा। उसके बाद में आगे चलिए बढ़ते हैं। क्या लिखा हुआ है कि अभ्यर्थियों के वर्गवार श्रेणीवार मेरिट के क्रम में राजकीय एवं निजी संस्थानों में यदि सीट सीट जो है शेष रह जाती हैं तो रिक्त सीटों के सापेक्ष चयनित अभ्यर्थियों के अभ्यर्थियों से संस्थान का विकल्प लेने एवं अभ्यर्थियों द्वारा दिए गए विकल्प के क्रम में एनआईसी लखनऊ द्वारा संस्थान आवंटित करने हेतु काउंसलिंग के द्वितीय चरण की तिथि, द्वितीय चरण यहाँ से चालू होगा।
यानी सात सितंबर तक प्रथम चरण, उसके बाद में द्वितीय चरण चालू होगा। अगर सीटें राजकीय या गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर में खाली रह जाती हैं तब द्वितीय चरण की काउंसलिंग होगी। कब से? चौदह अगस्त से चौबीस अगस्त तक, तो एक महीने बढ़ा लेंगे, चौदह सितंबर से चौदह चौबीस सितंबर तक, ठीक है, चौदह सितंबर टू चौबीस सितंबर तक आपके द्वितीय चरण की काउंसलिंग होगी, ठीक है। इसमें आप जो भी कॉलेज खाली हैं उसमें आप फॉर्म, उसमें आपको चॉइस करना है, उसके बाद में जो है आपको आवंटित कर दिया जाएगा जो भी आपको कॉलेज मिलेगा। फिर आगे क्या है कि द्वितीय चक्र में, द्वितीय चरण में आवंटित संस्थान में अभ्यर्थियों द्वारा अभिलेखीय जांच और प्रवेश की, प्रवेश की कार्रवाई करना तथा प्रवेशित अभ्यर्थियों की सूचना वेबसाइट पर अपलोड किया जाना। ये कब तक होगा? कि एक सितंबर, अब एक महीने बढ़ा दीजिए इसमें, एक अक्टूबर, एक अक्टूबर तक द्वितीय चरण की काउंसलिंग हो जाएगी। द्वितीय चरण में, प्रथम चरण में जो बचा हुआ है उनको द्वितीय चरण में हम लोग क्या करेंगे, एडमिशन देंगे, यानी एडमिशन उनको मिल जाएगा। ये लखनऊ के माध्यम से होगा, ठीक है, यानी एक अक्टूबर सितंबर है, एक अक्टूबर तक, ठीक है, इसमें क्या हो जाएगा, एक अक्टूबर तक, एक अक्टूबर तक। उसके बाद में क्या है कि प्रशिक्षण कब से प्रारंभ हो जाएगा, प्रशिक्षण प्रारंभ हो जाएगा चार अक्टूबर से, चार अक्टूबर से प्रशिक्षण कार्यक्रम चालू हो जाएगा। अब इसके बाद में अगर कोई स्टूडेंट बच जाता है तो वही द्वितीय चरण में सभी को एक प्रकार से कॉलेज दे दिया जाएगा, यानी मिल तो एक प्रकार से देखा जाए तो द्वितीय चरण तक सभी को कॉलेज मिल जाएगा, क्योंकि देखा जाए कि ढाई लाख के सापेक्ष एक लाख फॉर्म भरे जाएंगे, एक ही लाख फॉर्म भरे गए हैं, तो उसमें क्या है कि बहुत ज़्यादा हमारे पास में जगह है और सीट लड़के कम हैं, तो सभी को कॉलेज मिल जाना ही है, जितने भी फीस जमा किया है सभी को कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये थी आज की जानकारी। आपको आज की जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है, आपके लिए लाभप्रद हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिए वीडियो को। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कितनी फ़ीस पड़ेगी, कितनी फ़ीस रिफंडेबल होगी, रिफंडेबल नहीं होगी, इन सभी चीज़ों की अगर जानकारी चाहते हैं और डायट कॉलेज की लिस्ट चाहते हैं तो आप लोग कमेंट में ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगा। चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, धन्यवाद।